एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ias Point पे। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, कल जो हमने डिस्कस किया था वो हमने पौधों के बारे में अच्छे से जाना था, झाड़ी वृक्ष के बारे में हमने अच्छे से जाना था। जैसे कि गाइस आप देख पा रहे हैं विसर्पी लता और आरोही लता के बारे में आज हम इन दो वर्डों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और हम जानेंगे कि विसर्पी लता क्या होता है और आरोही लता क्या होता है। तो लिसन टू मी केयरफुली। ऐसे पौधे जिनके तने काफ़ी कमज़ोर होते हैं, तो गाइस आपको ध्यान रखना है, ऐसे तने जिनके आ, ऐसे पौधे जिनके जो मतलब तने होते हैं वो काफ़ी मजबूत होते हैं, काफ़ी सॉरी कमज़ोर होते हैं। ऐसे पौधे सीधे खड़े भी नहीं हो सकते, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। इसीलिए सीधे न खड़े होने के कारण यह ज़मीन पर क्या होता है गाइज कि तब पौधे सीधे नहीं खड़े हो पाते हैं, तो ये क्या होता है, ये ज़मीन पर ही फैलने लगते हैं और बढ़ने लगते हैं। ऐसे पौधे को हम कहते हैं विसर्पी लता। तो ये भी आपको अच्छे से जान लेना है। आई होप ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। एक बार हम इसको फिर से रिपीट करते हैं। ऐसे पौधे जिनके तने काफ़ी कमज़ोर होते हैं, ऐसे पौधे खड़े भी नहीं हो सकते, इसीलिए सीधा न होने के कारण ये क्या होता है, ये ज़मीन पर ही फैलना स्टार्ट कर देते हैं और बढ़ने लगते हैं। और ऐसे पौधे को ही हम कह रहे हैं विसर्पी लता। <coughs> सॉरी गाइस, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। जैसे कि आप सभी पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, वो सीधे खड़े नहीं हो पा रहे हैं, ज़मीन पर फैले हुए हैं। विसर्पी लता हम उन्हें कह रहे हैं। जैसे कि गाइस यहाँ पे आप देखिए सेवन पॉइंट वन, ठीक है, तो आपको क्या देखना है, ये यहाँ पे जैसे कि ये जो पौधे हैं किसी ना किसी सहारे से खड़े हो रहे हैं, ज़मीन पे फैलना स्टार्ट कर देते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम देखते हैं आरोही लता क्या होता है। ऐसे पौधे जिनके तने कमज़ोर होते हैं, हरे रंग के होते हैं, लेकिन इनके तने कमज़ोर होने के कारण ऐसे पौधे नहीं खड़े हो सकते। आ, इन्हें आपको याद रखना है, मतलब इसीलिए ज़रूरी होता है क्योंकि ज़मीन पर फैलने लगते हैं। ये मैंने आपको बताया था विसर्पी लता में भी क्या होता है कि पौधे ज़मीन पर फैलने लगते हैं, या फिर ऐसे सहारे या फिर लकड़ी वगैरह होती है। ठीक है गाइस, तो जैसे कि आपने भी देखा होगा जो प्लांट्स वगैरह होते हैं उसमें तो क्या होता है, जो लकड़ी वगैरह होती हैं तो वो उनके सहारे क्या होते हैं, उनके ऊपर बढ़ने लगते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल आपने लकड़ी रखी और उसके सहारे क्या होता है, हाँ, हम अपने ऊपर ही एग्जांपल लेते हैं कि हमने कोई सीढ़ी वगैरह रखी है, हम उसके सहारे उस पर चढ़ने लगते हैं क्योंकि हम सीधे जंप करके ऊपर नहीं जा सकते। ठीक है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है।
जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है आरोही लता, तो आपको ये भी अच्छे से जान लेना है। आरोही मतलब आगे बढ़ना, ऊपर बढ़ना, धीरे धीरे बड़ा होना, तो ये आपको अच्छे से जान लेना है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर गाइस आपको एक भी पॉइंट नहीं समझ में आता है, कोई भी वर्ड आपके समझ से थोड़ा बाहर हो जाता है, तो आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है एंड अपने मन में आप कोई भी डाउट नहीं रखेंगे, क्योंकि गाइस डाउट रखने से जो प्रॉब्लम होती है वो ये हो जाती है कि हमने जो मन के अंदर हमारे कोई भी बात आती है हम उससे किसी से शेयर नहीं कर पाते हैं, और शेयर ना करने के कारण वो हम अंदर ही अंदर प्रॉब्लम होने लगती है हमें। तो हमें क्या करना है कि हमें अच्छे से स्टडी करना है। अगर हमारे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो कोई भी हेजिटेशन वगैरह की कोई बात नहीं है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। आरोही लता के बारे में एक विशेष बात हम लोगों को जान लेनी चाहिए गाइज। आरोही लता में एक विशेष संरचना पाई जाती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आरोही लता में एक विशेष प्रकार की संरचना पाई जाती है ऐसे पौधे में जिसे हम कहते हैं लता एवं तंतु, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अब जो गाइस मैंने आपको बताया विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसके सहारे वह किसी स्ट्रक्चर और किसी भी ढांचे ढांचे को पकड़ लेती है, ठीक है गाइस। जो उसका स्ट्रक्चर होता है वो किस तरीके से बनता है अब हम ये जानेंगे, और धीरे धीरे उसी लता तंतु के सहारे अपनी पूरी बॉडी को फैलाती रहती है, तो ये भी आपको अच्छे से जान लेना है। और धीरे धीरे क्या होता है गाइस, ये जो पौधे होते हैं ये बढ़ने लगती हैं, ठीक है, ये बेल जो होती है बढ़ने लगती हैं, इसे आपको ध्यान रखना है गाइस। जैसे हम इसके एग्जाम्पल्स जाने तो हम देखेंगे कि जो मैनी प्लांट्स होते हैं, ठीक है, एक पौधा हो गया, तो हम इसके बारे में जानेंगे कि एग्जाम्पल्स इसके क्या क्या होते हैं। आप ले लीजिए आरोही लता का एग्जाम्पल है हमारा मनी प्लांट, ठीक है गाइस। आप लोगों के घर पे भी काफ़ी लोगों के यहाँ पे मनी प्लांट होगा। और मनी प्लांट में क्या होता है कि उसको अगर हम छोटी सी डोरी वगैरह बांध देते हैं तो वो क्या होता है, उसी के सहारे वो एकदम फैलने लगता है और उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो उसी तरीके से बनने लगता है। तो और मटर का पौधा होता है, सेम का पौधा होता है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। इसके सारे एग्जाम्पल्स आप लोगों को पता रहने चाहिए। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है, अभी पहले आपकी सिक्स क्लास की बुक कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं आपको क्या करूँगी, मैं आपको एक वीडियो अपलोड होगी आप लोगों के लिए जिसमें सारे आपके क्वेश्चन आंसर होंगे, ठीक है। तो आप लोगों के जो भी डाउट है वो उसमें भी क्लियर हो जाएंगे। और आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि कौन कौन जानना चाहता है कि इसके क्वेश्चन आंसर किस तरीके से आ सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मैं भी देखना चाहती हूँ कि मैंने जो वीडियो में अपलोड करूँगी अभी सिक्स क्लास की बुक कंप्लीट होने के बाद उसके आंसर आप लोगों को खुद देने हैं। आप बुक से चीटिंग नहीं करेंगे और आपको क्या करना है, आपको खुद वो आंसर देना है। और आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको आपके लिए आपको पर डे, ठीक है, पर डे क्लास होती है आप लोगों की, तो आपको क्या करना है, डेली वीडियो देखना है और वीडियो देखने के बाद अच्छे से इसको समझना है। और फिर आपको क्या करना है, आप इसको फिर अपने आप से डिस्कस करेंगे और उसके बाद आपको ये लर्न करना है समझने के बाद, क्योंकि आपको अगर एक पॉइंट वाइज पॉइंट अगर आपको समझ आ जाता है तो आपको वो नहीं है कि होता है कि रट्टाफिकेशन कर लिया और ऐसा कुछ नहीं है। तो मेरे अकॉर्डिंग आपको समझ लेना चाहिए और आपको अच्छे से समझ आ जाएगा सब कुछ, और आपके जो भी क्वेश्चंस वगैरह हैं वो भी आपके इजीली क्लियर हो जाएंगे अगर आप एक भी पॉइंट नहीं छोड़ते हैं। जो मैं आपको समझा रही हूँ आप उसे अच्छे से समझिए एंड आपके हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली लेती हूँ कि एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटने वाला है इससे रिलेटेड साइंस से। बट इसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, आपको अच्छे से पॉइंट वाइज पॉइंट क्लियर करते रहना है। कोई भी पॉइंट है आप जैस, जिस प्रकार मैं आपको यह करती हूँ हाईलाइट कि आरोही क्या होता है, इसी तरीके से आपको अपनी बुक में हाईलाइट करना है कि कौन सा वर्ड है और हमें उसके बारे में जानना चाहिए। तो उसकी आप पूरी डेफिनेशन निकालिए कि इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है, कहाँ से आया था और किसी तरीके से कुछ भी न्यू वर्ड है तो हमें उसके बारे में इंफॉर्मेशन निकालनी चाहिए, ठीक है। और ये काफ़ी अच्छा रहता है मेरे अकॉर्डिंग एंड आप इसको अच्छे से क्लियर करेंगे। And thank you so much. अब हम आगे स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैंने आपको बताया था इसके एग्जाम्पल्स, मटर का पौधा, सेम का पौधा। ऐसे ये जो पौधे होते हैं गाइस जिन्हें हम आरोही लता के रूप में मानते हैं, ठीक है। मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए, इन्हें हम आरोही लता के रूप में मानते हैं, ये बात आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। तो गाइज हमारा जो पॉइंट है वो है अब तना। अब हम थोड़ा सा तना के बारे में जान लेते हैं कि आखिर ये क्या होता है। फ्रेंड्स अब भी आपने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि अगर तने जो होते हैं वो कमज़ोर होते हैं, ठीक है, किसी भी पौधे के, तो फिर आ, वो क्या कहलाते हैं, विसर्पी लता कहलाते हैं या आरोही लता कहलाते हैं, ठीक है। आपने अभी भी पढ़ा कि विसर्पी लता किसे कहते हैं और आरोही लता हम किसे कहते हैं, किसके तने जो होते हैं वो कितने कमज़ोर होते हैं और वो कमज़ोर क्यों होते हैं और कमज़ोर होने के कारण वो क्या नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्या वो पौधे खड़े हो सकते हैं, क्या वो नहीं खड़े हो सकते हैं, ठीक है। तो इस सब के बारे में आपको अच्छे से जानना है। और वो सीधे खड़े नहीं हो पाते हैं। और आप जानते हो तना पौधों की किसी प्रकार से सहायता करते हैं। तना जो होते हैं वो पौधों की किस प्रकार से सहायता करते हैं, यानी पौधों को सीधा खड़े होने में सहायता करते हैं। तना वाला भाग, ठीक है, तना वाला भाग का जो पार्ट होता है वो कौन सा पार्ट होता है ये भी आपको अच्छे से समझ लेना है। आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, समझने की से कोशिश करिएगा, इसे आप पिक्चर में देख पा रहे हैं और आप इसे समझने की कोशिश करिए कि आखिर इस पौधे में हमको क्या समझाया गया है।
ठीक है, तो गाइस कोई भी पौधे होते हैं ना जो खड़े होते हैं ज़मीन पे सीधे ऊपर, और पौधे का जो भाग है हरा मोटा लंबा, फिर क्या होता है कि आप कह सकते हो कि पौधे का जो क्या होता है गाइस ब्राउन कलर का जो पार्ट होता है उसका, एंड वो मोटा होता है, और क्या होता है उसमें वो ही तना वाला पार्ट होता है। तो गाइस हम तना किसे कहते हैं, जो पौधा होता है पौधे का एक ब्राउन कलर का पार्ट होता है। ठीक है गाइस, जो मोटी मोटी लकड़ी होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसकी वुड को हम कह रहे हैं तना। तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये तने वाला ही हम इसे पार्ट कह रहे हैं, इसे आपको अच्छे से समझ लेना है। और यह तना पत्तियों पर बने भोजन को विभिन्न भागों में ले जाता है, और ये भी आपको इसके साथ साथ जान लेना है। पौधे पौधे जो होते हैं वो सहारा प्रदान करती हैं, इन बातों को आपको जानना है गाइस। इसमें इन्हीं तने पर जो शाखाएं निकलती हैं, जिनसे क्या होता है गाइस, जिनसे हमें फल फूल क्या होते हैं, फल फूल जिस पे लगते हैं, जो शाखाएं होती हैं जिन पर फल फूल लगते हैं उसी को हम तना कहते हैं। ये भी आपको अच्छे से जान लेना है। तो गाइज आज हमने डिस्कस किया कि आरोही लता किसे कहते हैं और विसर्पी लता किसे कहते हैं, तना आखिर हम किसे कहते हैं। मे बी आपको सारे टॉपिक अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें एंड आपके सभी क्वेश्चंस का आंसर दिया जाएगा। सो गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye.